नमस्कार, मैं हूँ शेफाली, आप देख रहे हैं दखल NEWS. अब खबरें विस्तार से। कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने आज मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव का बिगुल फूका। राहुल ने भोपाल में एक विशाल रोड शो किया और कार्यकर्ताओं को संबोधित भी किया। राहुल गांधी के आने से कांग्रेस के कार्यकर्ताओं में भारी उत्साह है। कार्यकर्ताओं ने पूरे भोपाल को राहुल गांधी के स्वागत में बैनर पोस्टर से भर दिया है। मध्य प्रदेश में आगामी चुनाव के मद्देनजर कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने आज भोपाल में चुनावी बिगुल फूका। राहुल गांधी का एयरपोर्ट पर दिग्विजय सिंह, कमलनाथ, ज्योतिरादित्य सिंधिया व कार्यकर्ताओं ने स्वागत किया। राहुल गांधी ने कुछ समय कांग्रेस कमेटी के पदाधिकारियों व कार्यकर्ताओं से चर्चा की और चुनावी मंत्र भी दिया। राहुल गांधी ने आज चुनावी मुद्दों पर बात की, जिसमें खास तौर पर युवाओं को रोजगार दिलाने की बात थी। बढ़ती महँगाई पर भी राहुल गांधी ने बीजेपी पर प्रहार किया। भोपाल में कई जगह राहुल गांधी को शिव भक्त बताते हुए पोस्टर लगाए, जिसमें उन्हें शिवलिंग पर जल चढ़ाते हुए दिखाया गया। बता दें कि हाल ही में कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी कैलाश मानसरोवर की यात्रा पूरी कर लौटे हैं। आपको बता दें कि राहुल गांधी की मानसरोवर यात्रा के बाद यह पहला दौरा है। साथ ही कांग्रेस अध्यक्ष बनने के बाद राहुल गांधी का भोपाल में भी यह पहला दौरा है। राहुल गांधी की शिव भक्ति को लेकर चर्चाएँ आम रहती हैं, जिस पर बीजेपी को तंज मारते भी देखा गया है, लेकिन राहुल गांधी भी शिव भक्ति में उतने ही लीन नजर आते हैं। वहीं बड़ा ही रोचक नजारा था। राहुल गांधी अपने कार्यकर्ताओं के आग्रह पर भोपाल के प्रसिद्ध राजू टी स्टॉल पर चाय की चुस्कियाँ लेते नजर आए। चाय के साथ अगर भजिए सामने आ जाएँ तो भला कौन रोक सकता है अपने आप को। ऐसा ही कुछ राहुल के साथ हुआ। उन्होंने भी चाय के साथ भजिए का लुत्फ उठाया। कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी के दौरे को लेकर प्रदेश कांग्रेस की गुटबाजी एक बार फिर उजागर हुई है। यहां भेल दशहरा मैदान पर प्रदेश के लगभग सभी बड़े नेताओं के पोस्टर और कटआउट लगाए गए हैं, लेकिन इनमें पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह के पोस्टर और कटआउट गायब हैं। इससे दिग्विजय समर्थक नाराज हैं। राहुल गांधी के भोपाल पहुँचने से पहले कांग्रेस की अंदरूनी सियासत में बवाल मचा हुआ है। मामला सभा स्थल पर दिग्विजय सिंह के कटआउट नहीं लगाने का है। दरअसल भेल दशहरा मैदान पर सोनिया गांधी, राहुल गांधी, कमलनाथ, ज्योतिरादित्य सिंधिया, सुरेश पचौरी, अजय सिंह सहित सभी बड़े नेताओं के कटआउट नजर आए। वहीं विवेक तन्खा, शोभा ओझा, कांतिलाल भूरिया और अरुण यादव के भी बड़े-बड़े कटआउट सभा स्थल पर लगाए गए, लेकिन पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह के कटआउट नहीं लगाए गए। इससे दिग्गी समर्थकों में नाराजगी जताई है। कांग्रेस विरोधी जहां इस पार्टी की गुटबाजी बता रहे हैं, वहीं पार्टी के भीतर भी इसे लेकर बवाल मच गया है। कांग्रेसी नेता इस मामले में कुछ भी बोलने से बच रहे हैं।
पेट्रोल और डीजल के दामों में आग लगी हुई है। रोज तेल के दाम नई ऊंचाइयों को छू रहे हैं। पेट्रोल की कीमत प्रति लीटर लगभग 100 के आंकड़े से कुछ ही दूरी पर है। इसी बीच बाबा रामदेव ने कहा कि अगर सरकार उन्हें इजाजत दे तो वह 35 से 40 रुपए लीटर में पेट्रोल और डीजल बेच सकते हैं। उन्होंने कहा कि अगर सरकार मुझे ऐसा करने की इजाजत दे और टैक्स में कुछ छूट दे तो मैं भारत को 35 से 45 रुपए लीटर में पेट्रोल डीजल दे सकता हूं। उन्होंने कहा कि पेट्रोल डीजल की ऊंची कीमतों का अगले साल चुनाव पर असर पड़ेगा। बढ़ोतरी रोकने के लिए केंद्र सरकार को कदम उठाना चाहिए। आपको बता दें, रामदेव अपने बयानों को लेकर हमेशा चर्चा में रहते हैं। वहीं आज रामदेव ने आम लोगों की दुखती रग पर हाथ रख दिया है और कहा कि ईंधन की कीमतों को जीएसटी के निम्नतम दायरे में लाया जाए, न कि अधिकतम 28 फीसदी के स्लैब में। लोगों की जेब तेल के महंगे होने से खाली हो रही है। लगातार बढ़ते दामों को मोदी सरकार दबाव में है। हालाँकि लगातार गिरती रुपए की कीमत और अमेरिका द्वारा ईरान पर लगाए गए प्रतिबंध आदि कुछ ऐसी वैश्विक वजहें हैं जिससे सरकार पेट्रोल की कीमतों में कटौती नहीं कर सकती है। अगर मोदी सरकार पेट्रोल और डीजल पर एक रुपए की कटौती करती है तो उसे राजस्व में चौदह हजार करोड़ का नुकसान होगा।
अब यूँ कह रहे हो कि बाबा जी पेट्रोल पंप और लगा दो, पेट्रोल पंप लगा दो और ये इंडियन गवर्नमेंट मुझे जो है लगाने की अनुमति दे दे और टैक्स टैक्स के ऊपर थोड़ी छूट कर दे, तो मैं तो पैंतीस चालीस रुपए डीजल पेट्रोल दे सकता हूं पूरे हिंदुस्तान को।
इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। आप देखते रहिए दखल न्यूज, दखल आपके हक में।